बोलो पगमान बाबाशीरी चन्द महाराज जीदी जै अज असी बाबाशीरी चन्द जी नल सबंदत एक होर साखी दसन जा रहे हां बाबाशीरी चन्द जी सकतियं दे पंडार सां उहना दे दरसन करके ही दुख दलितर दुर हो जान दे सां अते खुशियां परापत हों दियां सन एक वार बाबा शरी चांद जी जंगल विच समादी लाके बैठे होई सन संगतां बाबा शरी चांद जी दे दर्सन करना चोंदियां सन पर बाबा शरी चांद जी दे आले दो आले बहुत सारे जानवर बैठे होई सन बाबा श्री चांद जी दे दर्सन करके निहाल हो रहे सन जद बाबा श्री चांद जी दी समादी खुली तां बाबा श्री चांद जी ने देख्या कि संगतां जानवरां तो डार रही हैं जानवर बाबा श्री चांद जी दे आले दौले बैठे होई सन सारे अपने अपने त्यान विच्मगन सन संगता दूरों दूरों बाबा श्री चंद जी दे दर्सन कर रहिया सन बाबा श्री चंद जी दे नेड़े आंतों जानवरां दे करके डर रहिया सन बाबा शरी चंद जी ने संगता नू किया कि जानवरा तो डरंदी कोई वी लोड नहीं है जानवरा ने जो इनसान नू दिता है उस ता दिन कदे वी इनसान नहीं दे सकता बाबा शरी चंद जी ने किया कि जानवरा दापरबाब मनुख उत्ते बहुत जादा है जानवरा ने हर समय मनुख दी से अता ही कीती है बाबा शिरी चांद जी दे आले दो आले जदो संगता अकठिया हो गईया था बाबा शिरी चांद जी ने संगता नू किया कि जानवरां दापरबाब मनुख उत्ते बहुत जादा है जाद पगवान जी ने जीवान उमर वंडी ता मनुख नू उस समें चाली साल दी उमर परदान कीती गई होर वी बहुत सारे जानवर उत्ते बैठी होई सन बैल नुवी चारी साल दी उमर परदान कीती गई कोडे नुवी चारी साल दी उमर परदान कीती गई उलू नुवी साल कुते नुवी वी साल दी उमर परदान कीती गई जद पगवान जी सार्या नुव उमर दादान दे के विहले होए तां बैल ने हथ जोड के बेन्ती कीती की महाराज मैं इन्नी उमर लेके की करांगा जद मैं बुड़ा हो गया ता मेरी किसे ने मैं सहता नही लेनी मनुख ने बुड़े बैल्नू की करना है किरपा करके मैं 90 साल दी उमर पर दान किती जावे पगवान जी ने किया कि जो तो हड़ी वी साल होर उमर है उस ता की किता जावे मनुख ने ओवी साल उमर ले लई मनुख ने किया के मिलनों दिती जावे पगवान जी ने बैल दी वी साल उमर मनुख नो दे दिती इस तो बाद कोडे नू जो चाली साल उमर मिली सी कोडे ने पगवान जी देगे बेंती कीती की महराज मैं चाली साल उमर लेके की करांगा मनुख ने मेरे उत्ते स्वारी करनी है वो वी साल दी उमर तक ही करदा है जदो मैं बुड़ा हो गया ता मैं की करांगा पगवान जी ने कहा कि फिर दस तेनो किनी उमर चाही दिया कोड़े ने कहा कि मेनो वी साल दी उमर ही परदान किती जावे पगवान जी ने कहा कि बाकी वी साल दा फिर मनुख ने कहा कि वी साल मेनो दिती जावे मनुख दी पहला चाली साल उमर सी बेल दी वी साल लेके साट साल हो गई कोडे दी वी साल लेके असी साल हो गई इस तों बाद उलू ने किया कि महराज मैं भी इनी उमर की करांगा किरपा करके मैं नूई दस साल दी उमर दिती जावे तां उलू दी वी उमर दस साल किती गई फिर जो दस साल दी उमर सी मनुख ने किया कि मिनू दे दियो ओह दस साल उमर भी मनुख ने ले लई इस तो बाद कुटे दी वारी आई कुटे ने किया कि मिनू भी किरपा करके दस साल दी उमर ही परदान कीती जावे ताँ मनुख ने उह दास साल दी उमर वी ले लई हुन मनुख दी उमर सो साल हो चुकी सी इस तरह मनुख दी उमर हुन सो साल सी इस तरह मनुख जिदना चरजीवित रहनदा है उस दी उमर उते चाली साल तो बाद उहना जानवर रहनदा पर बाव रहनदा है जिना दी उमर उसने लई सी जी में चाली साल तो बाद मनुख जानवरां दी उमर जीना सुरू कर दिन्दा है चाली साल तो बाद साथ साल तक बैल दी उमर हुंदी है बैल दी तरह ओहो मजदूरी करदा है अते जन्ता दा पार अते समाज दा पार वी टूंदा है साथ साल तोले के असी साल तक कोड़े दी उमर हुंदी है कोड़े दी तरह मनुख कम करता है हर कोई उसनु वर्तदा है जिस तरह कोड़े उते स्वारी करते हन उससे तरह मनुख दी वर्तों की ती जान दी है उस तों बाद 80 साल तो लेके 90 साल तक उल्लू दी उमर हुंदी है मनुख उल्लू वांग हनेरे वी चफिरता है मनुख नू कोई वी नहीं पुसदा हनेरे ही फोलता रहनदा है 90 साल तों बाद कुटे दी उमर आंदी है मनुख कुटे वांग बोलदा रहनदा है पर उस ती कोई वी नहीं सुनदा मनुख बिना मतलव तों बोलदा रहनदा है पर कोई वी मनुख उस वलत्यान नहीं दिनदा उस नू कोई वी नहीं सुनदा इस तरह बाबा श्री चंद जी ने किया कि मनुख उत्ते जानवरांदा पर बाबा बहुत जादा है पर मनुख जानवरांदा सतकार नहीं करदा इस तरहं बाबा शरी चांद जी ने किया कि सौ साल तो उप पर जो जीनला है मनुख ओहु अपने पिसले करमा दे करके जो चंगे पुन कीते हुन देहन उस्टा final हुन दा है बाबा शरी चंद जी ने संगतन उपधेस दिन्दे हुए कि चंगे कम करो पगवान जी दा सिमरन करो, नीक काम करो 84 लख जुना तो बाद मनुखी जामा मिलदा है मनुखी जामे विच आके परमातमा दा नाम लेके अपना जीवन सफल करो, अते खुशियां परापत करो इस तरह बाबा शिरी चांद जी ने संगतनू साच दा उपदेश दिता बाबा शिरी चांद जी ने इस तरह कथा दी समापती कीती बोलो पगवान बाबा शिरी चंद महाराज जी दी जै